दिन बनने में रात लगती है, पर सबको आसान बात लगती है। ये पंक्तियां बड़ी सार्थक नजर आएंगी आपको जब मैं भारत की दो तस्वीर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। एक तस्वीर वो जब आजादी के बाद भारत ने अपने अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत की, और ये शुरुआत कहां से हुई? एक साइकिल पर रखे हुए रॉकेट से या बैलगाड़ी पर रखे हुए पेलोड से। और दूसरी तस्वीर वो जिसमें chandrayaan 3 की सफलता से पूरा देश गौरवान्वित है। भारत के chandrayaan 3 ने चंद्रमा के उस हिस्से को स्पर्श कर दिया है जहां ना अमेरिका, चाइना, रूस कोई नहीं पहुंच पाया। परंतु जो ये यात्रा है कि बहुत आसान रही होगी? नहीं। कई सारी असफलताएं, कई सारे आंसू, मानव संसाधन की कमी, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी, पैसे की कमी, कई सारी चुनौतियां सामने आई होंगी, परंतु भारत टिके रहा और आज भारत वैश्विक स्तर पर सबको बता रहा है कि कॉपी that. तो आज के सेशन में मैं पूरे भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम की यात्रा आप सभी को सुनाने वाला हूं। तो कहानी स्टार्ट होती है दूसरे विश्व युद्ध, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद से, जब विश्व के अधिकांश देश दो गुटों में बंट गए थे, एक तरफ अमेरिका का गुट और एक तरफ सोवियत संघ का गुट। हाँ, भारत जैसे भी कुछ देश थे जो गुट निरपेक्षता आंदोलन का समर्थन कर रहे थे, परंतु अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में एक अप्रत्यक्ष वॉर प्रारंभ हो गया जिसे नाम दिया गया कोल्ड वॉर। अब ये कोल्ड वॉर में प्रत्यक्षता तो लड़ाई नहीं होती, परंतु अपने वर्चस्व को बढ़ाया जाता है अलग-अलग तरीकों से, और इस अलग तरीके में सबकी नजर पड़ी अंतरिक्ष पर, और एक होड़ मच गई कि कौन सबसे पहले अंतरिक्ष पर अपने कदम रखेगा। सोवियत संघ ने सोचा कि परमाणु बम में तो अमेरिका हमसे आगे निकल गया है, परंतु अंतरिक्ष को स्पर्श करने में मैं पीछे नहीं हटूंगा। और 1957 में उसने अपना पहला मानव उपग्रह, जिसका नाम था स्पुतनिक फर्स्ट, छोड़ा और एक संदेश दिया कि देश अंतरिक्ष तक अपनी पहुंच बढ़ा सकते हैं। परंतु इन सभी आपाधापी के बीच में भारत कहां स्टैंड कर रहा था? भारत तो अभी आजाद हुए ज्यादा समय नहीं हुआ है, भारत अपनी आंतरिक चुनौतियों से ही लड़ रहा है। परंतु एक व्यक्ति का नाम लेते हुए मैं अपने आप को बड़ा ही गौरवान्वित और सौभाग्यशाली महसूस कर रहा हूं कि हम उस देश के वासी हैं जहां पर डॉक्टर Vikram Sarabhai रहते थे। एक ऐसे व्यक्ति जिनका जन्म एक बड़े अमीर घराने में हुआ। कैम्ब्रिज से उन्होंने अपनी शिक्षा प्राप्त करी। उनके पास कई ऑप्शन थे कि वो बाहर जाकर एक आसान जीवन यापन कर सकते थे और अच्छी खासी सैलरी प्राप्त कर सकते थे, परंतु एक सपना उन्हें सता रहा था, वो ये कि विश्व की आपाधापी के बीच में भारत को अंतरिक्ष तक जरूर पहुंचाना है। और इस सपने ने उन्हें भारत से बाहर नहीं जाने दिया। वो भारत में ही रह के कई सारी रिसर्च करते रहे, अनुसंधान करते रहे। और इस यात्रा में डॉक्टर Vikram Sarabhai की मदद करी हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने और मेरे रोल मॉडल होमी जहांगीर भाभा ने।
1960 के आसपास में प्रधानमंत्री नेहरू ने सोचा कि भारत को भी अपने अंतरिक्ष कार्यक्रम को आगे बढ़ाना चाहिए। क्यों? कि हमारा पड़ोसी पाकिस्तान हमसे बहुत आगे निकल चुका था। क्या आप यकीन करेंगे इस बात को? इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने एक टास्क फोर्स बनाई जो आउटर स्पेस रिसर्च के लिए थी और इसको अंडर रखा गया डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर में, और डीएई को हेड कर रहे थे मेरे रोल मॉडल होमी जहांगीर भाभा। इन्होंने काम किया। 1962 में इनकोस्पार नामक एक संस्थान का गठन किया गया जिसका मेन उद्देश्य अंतरिक्ष आउटर स्पेस रिसर्च को बढ़ावा देना होगा, और इसको लीड कर रहे थे डॉक्टर Vikram Sarabhai. और 1963 में पहली बार भारत ने अपने यहां से रॉकेट लॉन्च किया। हाँ, ये रॉकेट बाहर से लाया गया था, परंतु इसका लॉन्च होता है केरल के थुम्बा इक्वेटोरियल स्पेस सेंटर में, जिसको आज हम Vikram Sarabhai स्पेस सेंटर के नाम से भी जानते हैं। परंतु एक घटना आपको बताना जरूरी है कि एक दो साल बाद पुनः जब रॉकेट लॉन्चिंग की प्रोसेस हमने करी तो वो असफल रहेगी, रॉकेट वायुमंडल में ही फट गया। और इस समय बड़ी दुविधा आ गई Vikram Sarabhai के सामने और सरकार के सामने कि सरकार जो पैसा है, क्योंकि उस समय पर भारत आजाद हुआ है, हमारे पास ज्यादा बजट नहीं हुआ करता था, पैसे की समस्या है और चुनौतियां बहुत ज्यादा। चुनौतियां क्या क्या, भुखमरी की समस्या भी है, लोगों को सही से शिक्षा प्राप्त नहीं हो रही है, कई सारी महामारियों ने भारत को लपेट के रखा है, और साथ ही दो पड़ोस के चंटू बंटू पाकिस्तान और चाइना भारत से लड़ने ही आ रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ में चाइना से हमारा युद्ध हो चुका है। तो हम अपना बजट कहां पर लगाएं, सुरक्षा में लगाएं, गरीबी को हटाने में लगाएं या रॉकेट में लगाएं? एक अफसर ने कहा था Vikram Sarabhai से कि आप ही बताओ, ये जो रॉकेट गया था ये एक करोड़ का था जो कि फट गया, और बड़ा बुरा लगा एक करोड़ को अपनी आंखों के सामने जलते हुए, इसे कितने लोगों की भूख मिट जाती है। Vikram Sarabhai भी हताश तो हुए होंगे कि अगर भारत को अंतरिक्ष तक पहुंचाना है तो हमें कुछ नए टास्क करने पड़ेंगे, और इस कहानी में एपीजे अब्दुल कलाम का नाम बहुत ही महनीय है। और उनके दिमाग में एक बात आई कि जो हम अंतरिक्ष कार्यक्रम प्रारंभ कर रहे हैं, सरकार तभी हमें बजट प्रदान करेगी जब हम इन अंतरिक्ष कार्यक्रमों का महत्व जनता के लिए सरकार को समझाएं। और आप सभी को पता है कि फिर पहली बार सैटेलाइट के माध्यम से टीवी का प्रसारण, ब्रॉडकास्टिंग का काम शुरू किया गया, जिसके माध्यम से कई सारे किसानों को और लोगों को शिक्षित किया गया। तब समझ में आया कि यार फायदा तो हो सकता है अंतरिक्ष कार्यक्रम का। अच्छा, दूसरा फायदा मैं आपको बताता हूं, बड़ा जरूरी है। ये पाकिस्तान को क्या लगा पड़ा है कि वो अंतरिक्ष कार्यक्रम जाए, अंतरिक्ष कार्यक्रम करे, उसका क्या लेना देना, उसको तो विकास से कोई लेना देना नहीं है, उसको तो भारत को नष्ट करना है, बर्बाद करना उसका मेन उद्देश्य ही है, जन्मजात उसकी प्रतिज्ञा यही है। एक बात समझिएगा, जैसे रॉकेट होता है, रॉकेट अगर हमने बना लिया, रॉकेट लॉन्चिंग अगर हम सीख गए, समझ गए, उस तकनीक को हम समझ गए, तो उस रॉकेट में अगर आप उपग्रह लगा दोगे तो वो अंतरिक्ष तक जा सकता है, आपको कई सारी सूचना, शिक्षा, सारी चीज दे सकता है। परंतु इसी रॉकेट को थोड़ा सा टेढ़ा कर दो किसी देश पर, क्या करना है, उपग्रह हटा के वहां पर क्या लगाना है, कुछ वेपन लगा दो, हथियार लगा दो, परमाणु बम लगा दो और किसी देश पे छोड़ दो। तो पाकिस्तान का उद्देश्य भैया विकास करना नहीं था कि हमारी जनसंख्या को, हमारे लोगों को, किसानों को फायदा होगा, हम सुदूर संवेदी उपग्रह चलाएंगे, हम मौसम की फोरकास्टिंग कर पाएंगे जिससे हमारे मछुआरों को, किसानों को फायदा होगा। अरे भाई नहीं, <laughs> रॉकेट बनेगा तो भारत साइड में है, जब भी युद्ध होगा तो भारत पे छोड़ने के लिए ये काम चालू किया गया। तो भारत की तो अनिवार्यता थी कि वो अपने अंतरिक्ष कार्यक्रमों को रोक ही नहीं सकता। तो फिर क्या किया गया, कई सारे प्रयास किए गए और 15 अगस्त 1969 में इंकोस्पार को हमने isro नाम दिया, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका लोहा पूरी दुनिया मान रही है, nasa भी मान रहा है। तो भारत के पास चुनौती बहुत सारी है। साइड में जो पाकिस्तान है उसका मेन व्यक्ति बोल रहा है जुल्फिकार अली भुट्टो कि भैया हम घास खा के जीवन जी लेंगे, परंतु बम बनाना है क्योंकि हमको भारत को हराना है। इस कंडीशन में भारत का सैटेलाइट हो, भारत का खुद का रॉकेट हो, ये बहुत जरूरी हो जाता है। तो इसी बात को आधार बनाकर 1975 में हमने अपना पहला उपग्रह आर्यभट्ट प्रक्षेपित करा, परंतु हमारे पास स्वयं का रॉकेट नहीं था, हमने विदेशी रॉकेट का यूज किया था। तो हमें बात निकल के सामने है कि हमारे पास खुद का सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल एसएलवी होना चाहिए, और इसी आधार पर फिर पीएसएलवी, जीएसएलवी का लगातार मात्रा में रिसर्च हुई और फिर हमको बाद में मिला भी। हमने क्रायोजेनिक ईंधन पर रिसर्च करी, रूस ने थोड़ी सहायता बहुत करी थी हमारी, परंतु फिर हमने स्वदेशी रूप से क्रायोजेनिक इंजन बनाया जो जीएसएलवी प्रमुख रूप से काम आता है। परंतु एक बड़ी बात निकल के सामने आती है जब हमारा कारगिल युद्ध हुआ 1999 में, और जब भी युद्ध होता है तो बड़ा जो लोकेशन है, पोजीशन है, वो बड़ी महत्वपूर्ण होती है। और सैटेलाइट का एक मेन उद्देश्य तो यही है ना कि हमको रियल टाइम जानकारी मिल पाए कि कौन कहां पर अवस्थित है। आज हम जीपीएस चला रहे हैं तो किसकी उसमें योगदान है, सैटेलाइट का योगदान है। परंतु अमेरिका ने हमको भैया कारगिल युद्ध में सैटेलाइट के जीपीएस को यूज करने से मना कर दिया, बोला कि भैया हमको मतलब नहीं, हम युद्ध में किसी की सहायता नहीं कर पाएंगे। तब भारत के दिमाग में फिर से एक बात नहीं आई, एक चुनौती आई, चुनौती का फिर समाधान भी निकला कि भारत के पास अपना स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम होना चाहिए। और इसी आधार पर isro ने नाविक पर काम करना चालू करा, जिसको अपन Indian regional navigation satellite system IRNSS कहते हैं, और अपने पास में आज वर्तमान में आईआरएनएसएस है भी। तो हमने स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली को भी धीरे धीरे डेवलप किया। परंतु भारत का isro आश्चर्यचकित तो तब करता है पूरे विश्व को जब हॉलीवुड की कोई मूवी या अपने भारत की आदि पुरुष की मूवी का जो बजट है उसे भी कम बजट में भारत ने मार्स ऑर्बिटल मिशन मंगलयान छोड़ा। 2013 के जब इस यात्रा को आप पढ़ोगे तो बड़ा ही गौरवान्वित करने वाला पल है कि हमारे पास जीएसएलवी नहीं था उस समय पर उतना विकसित, हमने अपने पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से ही मंगल की यात्रा कर दी और बहुत कम पैसे में कर दी और बहुत सटीक जानकारी भी दी। हम 2008 में ऑलरेडी चंद्रयान फर्स्ट को पूरा कर चुके थे, जिसके माध्यम से पता चला कि यार पानी हो सकता है चंद्रमा की सतह पर, तो दुनिया का इंटरेस्ट भी बढ़ गया यार, भारत के isro ने तो वो चीज बता दी जो हमको आज तक पता नहीं थी। कहानी फिर मंगलयान पर पहुंचती है और मंगलयान के बाद में 2017 का वो पल जब isro, अब समझना ये यात्रा का जो डिफरेंस है, पहले हमारे पास ना खुद का संस्थान था ना खुद का रॉकेट था, हम सब बाहर की चीज ले रहे थे। अच्छा एक बात समझिएगा, isro ने एक तकनीक अपनाई, isro को बोलो या Vikram Sarabhai की सोच को बोलो, वो लीप फ्रॉगिंग कॉन्सेप्ट को अपनाते थे। लीप फ्रॉगिंग का मतलब है जो चीज ऑलरेडी बन चुकी है विश्व में, उस पर पैसा नहीं खर्च करना है, उसको मंगवा लो, उस रिसर्च के लिए अपन एक्स्ट्रा पैसा मत खर्च करो, अपन उसके आगे की कहानी सोचो। अच्छा कॉन्सेप्ट भी यही है। तो भैया पहले तो हमारे पास ना अपना खुद का रॉकेट था, ना सैटेलाइट हमारे पास थी, ना लॉन्च हमने सारे भारत से करे, कई अलग-अलग देशों से भी करे। परंतु 2017 का वो समय जब isro ने एक ही रॉकेट से 104 सैटेलाइट को छोड़ा और उसमें भारत के नहीं थे, दुनिया के कई सारे देशों के चुन्नू मुन्नू सैटेलाइट छोड़े। मतलब भारत बता रहा है कि पहले मैं तुम्हारे घर से करवाता था लॉन्च, अब तुम हो जाओ। अच्छा, वो जब सैटेलाइट लॉन्च करवाते तो भारत को आर्थिक लाभ भी प्राप्त होता है, जिसको अपन isro का वाणिज्यकरण या व्यवसायीकरण भी कहते हैं। साथ ही आज का वो समय जब chandrayaan 3 की सफलता हम सभी लोग देख रहे हैं। साउथ पोल पर जाना, दक्षिण ध्रुव पर जाना बहुत कठिन है। वहां का टेरेन, वहां की स्थलाकृतियां सही नहीं है, बड़े-बड़े गर्त हैं, तापमांतर बहुत ज्यादा बने रहता है। इस कंडीशन में भी चंद्रमा पर उतरना और अन्य देशों से पहले उतरना उस जगह पर बड़ी महत्वपूर्ण बात है। परंतु विश्व को एक ही चीज मैं बताना चाहता हूं कि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, ये तो बस ट्रेलर था, ये तो हमारी शुरुआत है। जो शुरुआत हम 1963 से मान रहे थे, अब मान के चलो शुरुआत यहां से हुई है, अब तो हमें पूरा अंतरिक्ष छानना है। तो ये थी आज की अंतरिक्ष यात्रा, जिसमें हमने अंतरिक्ष कार्यक्रमों को एक कहानी के रूप में समझा। मैं जल्द ही आपके पास में उपस्थित होऊंगा, जो मेरे रोल मॉडल मैंने आपको बताया होमी जहांगीर भाभा की कहानी को लेके कि भारत परमाणु शक्ति संपन्न कैसे हुआ, ये तो अंतरिक्ष की बात हो गई। तो इसी प्रकार इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल कहानी अगर आप सुनना चाहते हैं तो Kautilya Academy के इस यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। साथ ही आप हमारा ऑनलाइन, आ, बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं जो Mppsc के लिए प्रारंभ किया गया है। हाँ, कमेंट सेक्शन में बता दीजिए अगर किसी भी विषय के बारे में आपको यही कहानी के रूप में अगर ज्ञान प्राप्त करना है तो मैं नेक्स्ट सेशंस में उन टॉपिक्स को भी ऐड कर लूंगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।